नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Digital GulabGuru चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आधार कार्ड को लॉक कैसे करते हैं। अगर आप अपने आधार कार्ड को लॉक करना चाहते हैं तो ये वीडियो पूरा ध्यान से देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Digital GulabGuru चैनल। वीडियो पसंद आएगा तो LIKE SHAR SUBSCRIBE कर दीजिएगा। आधार कार्ड को लॉक करने के लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल ओपन करना है और अगर आप ये वीडियो कंप्यूटर लैपटॉप से देख रहे हैं तो भी आपको गूगल ही ओपन करना है। गूगल ओपन करने के बाद आपको इसके अंदर लिखना है माई आधार। जैसे ही आप माई आधार लिखेंगे इसके बाद आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद पहली वेबसाइट मिलेगी my Aadhaar dot U I D I dot G O V dot in की, तो आपको माई आधार की पहली ही वेबसाइट पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है आप माई आधार की वेबसाइट पर आ जाओगे। वेबसाइट पर आने के बाद अब आपको नीचे की साइड में आना है। नीचे की साइड में जब आप आओगे तो यहाँ पर आपको एक सर्विसेज वाले ऑप्शन के अंदर एक ऑप्शन मिल जाएगा, लॉक और अनलॉक आधार। यानी कि अगर आप अपने आधार कार्ड को लॉक करना चाहते हैं तो भी आपको इसी ऑप्शन का इस्तेमाल करना है और अगर आप अपने आधार कार्ड को लॉक करने के बाद अनलॉक करना चाहते हैं तो भी जो है आपको इसी ऑप्शन का इस्तेमाल करना है। तो अपने आधार कार्ड को लॉक करने के लिए आपको जो है इसी ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। इसके बाद जो है कुछ इस तरीके से गाइडलाइन बताई जाएंगी। यहाँ पर बताया गया है कि आप अपने आधार कार्ड को कैसे लॉक कर पाएंगे। अब आपको जो है नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो है अगर आप अपने आधार कार्ड को लॉक करना चाहते हैं तो आप लॉक आधार पे क्लिक रहने देंगे और यहाँ पर अपनी वर्चुअल आईडी डालेंगे। यहाँ पर आप अपना फुल नेम डालेंगे, यहाँ पर पिन कोड डालेंगे और ये जो कैप्चा दिखाई दे रहा है इसके अंदर भरेंगे और सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। अब ये वर्चुअल आईडी आपको कहाँ से मिलेगी तो इसकी जानकारी मैं आपको बता देता हूँ। जब आप इस वाले पेज पर आओगे तो यहाँ पर आपको ये ऑप्शन आपको मिल जाता है वर्चुअल आईडी जनरेट करने का। वी आईडी जनरेटर करके ये ऑप्शन आपको मिलेगा। आपको जो है वर्चुअल आईडी जनरेट करने के लिए इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो है आपको अपना आधार कार्ड का जो नंबर है वो डालना है और ये कैप्चा इसके अंदर भरना है। सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। आपके आधार कार्ड के साथ जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी भरने के बाद जैसे ही आप वेरीफाई करेंगे तो 16 अंकों की आपकी जो वर्चुअल आईडी है वो आपको स्क्रीन पर भी दिखाई देगी। साथ में जो है जो भी आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर जुड़ा है, रजिस्टर्ड है, उस पर भी जो है मैसेज के थ्रू 16 अंकों की जो आपकी वर्चुअल आईडी है वो भेज दी जाएगी। इस तरीके से आपको जो है वर्चुअल आईडी मिल जाएगी। वर्चुअल आईडी मिल जाने के बाद अब आपको बैक आना है। अब आपको अपने आधार कार्ड को लॉक करने के लिए लॉक अनलॉक आधार ये जो ऑप्शन इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब आपको वर्चुअल आईडी मिल गई है। वर्चुअल आईडी इसके अंदर डालना है और इसके अंदर फुल नेम डालना है, पिन कोड डालना है, कैप्चा भरने के बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है।
सारी चीज़ें भरने के बाद जो है जब आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो ओटीपी जनरेटेड सक्सेसफुल का इस तरीके से मैसेज आएगा। अब जो है आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, यानी जो मोबाइल नंबर जुड़ा है, उस पर एक ओटीपी गया है, वो ओटीपी आपको इसके अंदर भरना है। ओटीपी भरने के बाद आपको जो है इस पर टिक लगा देना है। इसके बाद आपको जो है सबमिट पर क्लिक कर देना है। थोड़ा सा यहाँ पर प्रोसेस होगा, तब तक जो है आपको वेट करना होगा। इसके बाद आप देखोगे कि आपका जो आधार नंबर है उसके लास्ट के चार अंक आपको दिखाई देंगे और यहाँ पर लिखा होगा हैज़ बीन लॉक्ड सक्सेसफुली, यानी कि अब जो है आपने अपने आधार कार्ड को सक्सेसफुली जो है लॉक कर दिया है। अब आपका आधार कार्ड लॉक हो चुका है। अब आपको जो है गो टू डैशबोर्ड पर क्लिक करना है। इसके बाद आप जो है माई आधार की वेबसाइट पर आ जाओगे। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है अपने आधार कार्ड को लॉक कर सकते हो इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके। और अगर अनलॉक करना चाहते हैं, यानी कि अगर आपने आधार कार्ड को लॉक कर दिया है या फिर पहले से ही आपका आधार कार्ड लॉक है और आप जो है उसे अनलॉक करना चाहते हैं तो अनलॉक आधार पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको वर्चुअल आईडी डालनी होगी जो कि अभी आपने डाली है। इसके बाद ये कैप्चा इसके अंदर भरेंगे, सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे, फिर वही प्रोसेस होगा, फिर से ओटीपी आएगा और ओटीपी वेरीफाई करने के बाद आपका जो आधार कार्ड है वो अनलॉक हो जाएगा। फिलहाल अनलॉक करना बहुत ही ज़्यादा आसान है। जिस तरीके से हमने लॉक किया है उसी तरीके से आप अनलॉक कर सकते हैं। लेकिन अगर आप जो है अपने आधार कार्ड को अनलॉक करना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं उस पर भी जो है अलग से एक वीडियो बना दूंगा कि लॉक किए गए आधार कार्ड को अनलॉक कैसे करते हैं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के अंदर बस इतनी ही जानकारी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी तो ये वीडियो आप ज़रूर लाइक करिए, साथ में अपने दोस्तों के साथ भी व्हाट्सएप पर शेयर कर दीजिएगा। चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।